31 मार्च तक pan card को आधार से लिंक नहीं कराया तो देना पड़ सकता है भारी जुर्माना। अगर आपने 31 मार्च से पहले अपने pan card को aadhar card से लिंक नहीं कराया तो आपको भारी नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। आप घर बैठे भी इन दोनों दस्तावेजों को आपस में लिंक करवा सकते हैं, जिसका प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। नमस्कार, मैं रितेश मिश्रा और स्वागत है आपका the RK News में। अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साल 2019 में Income Tax Department ने Aadhar Card को pan card से लिंक करना अनिवार्य कर दिया था और तब से ही इसकी डेडलाइन को आगे बढ़ाया जा रहा है। अब pan card को Aadhar card से लिंक करने की आखिरी तारीख सामने आ गई है। जी हाँ, 31 मार्च 2021 तय हुई है इसकी आखिरी डेट। अगर आपने भी अभी तक अपने pan को आधार से लिंक नहीं करवाया है तो आज ही करवाएं, क्योंकि 31 मार्च के बाद आपको भारी जुर्माना देना पड़ सकता है। इस डेट के बाद अगर आपने अपने pan card से लेन देन करेंगे तो आपको 20% तक का टैक्स लग सकता है, हज़ार रुपये तक का देना पड़ सकता है जुर्माना। जी हाँ, भारत सरकार ने पहले आधार और pan card को लिंक नहीं करने पर एक हज़ार रुपये तक की लेट फीस तय की थी। वहीं नए सेक्शन 243 एच के मुताबिक इन दोनों दस्तावेजों को लिंक नहीं होने पर एक हज़ार रुपये तक का जुर्माना देना पड़ेगा। यह लेट फी एक निष्क्रिय pan card रखने वाले पर लगेगी। Pan card को Aadhar card से घर बैठे ही लिंक कर सकते हैं। जी हाँ, हम आपको कुछ इस वीडियो के माध्यम से आसान से तरीके बताएंगे जिससे आप घर बैठे एक मिनट में ही अपने pan card को Aadhar card से लिंक कर सकते हैं। Pan card को Aadhar card से लिंक करने के लिए आपको ई मित्र या फिर किसी दुकान पर जाने की ज़रूरत नहीं है। ये काम आप घर से भी कर सकते हैं। इसे आप Income Tax की वेबसाइट पर जाकर लिंक कर सकते हैं। इसके इसके अलावा विभाग के जरिए जारी किए गए नंबर पर एसएमएस भेजकर भी आप इन दोनों दस्तावेजों को आपस में लिंक कर सकते हैं। एसएमएस भेजकर ऐसे करें link Aadhaar और pan. अगर आप अपने pan card को Aadhar card से लिंक करना चाहते हैं तो आपको मोबाइल नंबर, यूडीआई 12 डिजिट का आधार नंबर और 10 डिजिट का pan नंबर टाइप करके 567678 या 561561 पर मैसेज भेजना होगा। इसके बाद आपको अपने pan आधार से लिंक होने की सूचना मिल जाएगी। वेबसाइट पर जाकर ऐसे करें लिंक। Income Tax की website www.incometaxindia.filing.government.in पर भी यह आपके सामने एक होम पेज खुलकर आएगा। होम पेज पर आपको link Aadhaar का ऑप्शन दिखाई देगा। अगर इस पर क्लिक करें तो इसके बाद आपको अपना pan नंबर, उसके बाद आपको अपना आधार नंबर डालना होगा और अपना नाम डालना होगा। पूरी डिटेल भरने के बाद कैप्च कोड डालें या फिर आपको फ़ोन नंबर का भी वहाँ पे ऑप्शन आएगा, आप उसके ज़रिए भी कर सकते हैं। ऐसा करते ही आपके सामने pan card और Aadhar card link होने की सूचना आ जाएगी। बाकी खबरों के लिए बने रहिए the RK News पे। धन्यवाद।